हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल जाली पैटर्न की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये देखिए, ये design, ये पैटर्न हमारा बहुत ही सुंदर, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही प्यारा design है। इसे आप ladies के cardigan में, jacket में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। एट रो का ये design है और बनकर बहुत सुंदर लग रहा है। सीधी तरफ से ये ऐसे और हमारा उल्टी तरफ से भी ये इस तरह से बनता है। दोनों तरफ से बहुत फिनिशिंग से और सफाई से बनकर आता है। तो आप इसे स्टॉल वगैरह में भी डाल सकते हो। दोनों तरफ से ही देखिए ये ऐसे लग रहा है कि design होता है, तो स्टॉल में, शाल में, किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हो। ये बहुत सुंदर लगेगा बनकर। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो फोर के मल्टीपल से, फोर फंदे, फोर फंदे, चार चार फंदे ऐसे ही गिनते हुए जाएंगे। लास्ट में एक फंदा एक्स्ट्रा होगा तो ये design अच्छे से सेट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, चौकम चौके सोलह, एक फंदा एक्स्ट्रा सतारह, सतारह फंदे लिए हैं। और इसकी design की फर्स्ट रो सीधी तरफ से होगी, तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से पहले फंदे को उतार लेंगे। पहले फंदे को उतारने के बाद एक फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डालेंगे। इन दोनों फंदों में दो का एक कर देंगे। अब ये दो फंदे छोड़ेंगे। अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। इस तरह से सिलाई पर धागा लपेटेंगे जाली डालने के लिए, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे। अब फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस तरह से सिलाई पर लपेटेंगे क्योंकि फिर से जाली डालनी है। इस फंदे को हमने बिना बुने इस तरह से उतार लेना है। एक फंदा ये, एक फंदा ये, पीछे से सिलाई डालनी है, दो फंदों में दो का एक कर देना है। अब ये बिना बुने हुए फंदे को जिसे उतारा था उसके ऊपर से गिरा देंगे। अब friends इन दो आगे वाले फंदों को छोड़ेंगे। यहाँ से यहाँ तक जितना design है इसी design को बार बार हमने रिपीट करना है। एक पहले हमने जाली डालनी है, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर से जाली डालेंगे, तीन फंदे, तीन का एक करेंगे। अब फिर से इसी design को बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, पहले इस तरह से सिलाई पर लपेटेंगे, जाली बनाएंगे। बनाने के बाद हम एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ठीक है, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस तरह से जाली डालेंगे। इस तरह से जाली डालने के बाद एक फंदा ये उतारेंगे, एक फंदा ये, एक फंदा ये, पीछे से सिलाई डालेंगे। इन दो फंदों में दो का एक कर देंगे। अब इस बिना बुने हुए फंदे को जिसे उतारा था इसे ऊपर से गिराएंगे। ऊपर से गिराने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर इस तरह से उल्टा जैसे बनाते हैं उस तरह से सिलाई पर बल देंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ इस तरह से बल देंगे, इस फंदे को उतारेंगे, एक फंदा ये, एक ये, पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब बिना बुने इस फंदे को जिसे उतारा था इसे ऊपर से गिरा देना है, तो इस तरह से ये तीन का एक हो जाएगा। ठीक है, तीन design कंप्लीट होने के बाद ये दो फंदे बचेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, सिलाई पर इस तरह से घुमाएंगे जैसे उल्टा बनाते हैं।
एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा। ऐसे करते हुए design की फर्स्ट रो पूरी बनाकर हमने कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड रो है हमारी उल्टी तरफ से, तो सेकंड रो देख लीजिए आपने कैसे बनानी है। इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ, ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जितना design डाला है ना, इसी design को बार बार पूरी सिलाई में हमने रिपीट करते जाना है। एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। अब फिर से इसी design को बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे। फिर से धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, ये लास्ट के तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। इस तरह से करते हुए design की ये सेकंड रो भी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। सेकंड रो बनाने के बाद अब design की थर्ड रो, तीसरी सिलाई है हमारी सीधी तरफ से। पहले फर्स्ट फंदे को उतार देना है आपने, उतारने के बाद ये एक और ये जाली वाला फंदा दो, दो फंदे सीधे। अब ये तीन फंदे छोड़िए, अब यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इसी design को पूरी सिलाई में हमने बार बार रिपीट करना है। स्टार्टिंग के तीन फंदे छोड़ देने हैं, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे। फिर से इसी design को बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे, जिसमें से एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। ऐसे करते हुए design की तीसरी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। तीन सिलाइयाँ बनाने के बाद अब ये फोर्थ रो है हमारी, चौथी सिलाई जो उल्टी तरफ से है। तो फोर्थ रो को आपने क्या करना है, जैसे आपको फंदे दिखाई दे रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाना है। एक फंदा सीधा बनेगा इसमें, तीन फंदे उल्टे दिख रहे हैं, इन्हें उल्टा बना लेंगे। फंदों पर फंदे बनाने हैं। फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, लास्ट के ये तीन फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए design की फोर्थ रो भी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। देखिए इस तरह से।
बिल्कुल फंदों पर फंदे बनाए हैं, जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है उसे सीधा, जो उल्टे दिखाई दे रहे हैं उल्टे उल्टा। अब design की पांचवी सिलाई है हमारी। पांचवी सिलाई में देखिए क्या करेंगे, इस फंदे को उतारेंगे। इस फंदे को उतारने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ, यहाँ पर इस तरह से जाली डालेंगे, इस फंदे को उतारेंगे, एक फंदा ये, एक फंदा ये, पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। अब इस फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे जैसे उल्टा बनाते हैं इस तरह से जाली डालेंगे। फर्स्ट एज स्टिच के फंदे को छोड़िए, यहाँ से जहाँ तक जितना design डाला है इसी design को बार बार रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, जाली डालनी है, तीन का एक करना है, फिर से जाली, फिर से इसी design को हमने रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस तरह से जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार लेंगे, इन दो फंदों में सिलाई डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे और इसे उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे। धागा अपनी तरफ, फिर से इस तरह से जाली डालेंगे जैसे उल्टा बनाते हैं, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा दूसरी तरफ इस तरह से जाली डालेंगे, इस फंदे को उतारेंगे, इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, इस फंदे को ऊपर से गिराएंगे, धागा अपनी तरफ फिर से जैसे जैसे उल्टा बनाते हैं जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ। लास्ट में ये हमारे पास तीन फंदे बचेंगे, ठीक है। उल्टा फंदा बनाने के बाद फिर से हमने ऐसे सिलाई पर धागा लपेटना है, जाली डालनी है और इन दो फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देना है, लास्ट का एक फंदा सीधा, ठीक है। इस तरह से आपने पैटर्न बनाते आना है। लास्ट के ये जब चार फंदे बचेंगे, एक फंदा तो उल्टा आएगा, जाली डालेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में दो का एक कर देंगे, एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए design की पांचवी सिलाई आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएंगी। पांच सिलाइयां बनाने के बाद अब उल्टी तरफ से ये छठी सिलाई है हमारी design की, ठीक है। फर्स्ट फंदे को उतार देंगे, अब ये एक, ये दो फंदे उल्टे, अब इन तीन फंदों को छोड़ देंगे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे उल्टे। अब इसी design को पूरी सिलाई में बार बार रिपीट करेंगे। एक, दो, तीन, ये तीन फंदे उल्टे बनाए हैं, इन्हें छोड़ेंगे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। फिर से धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे। फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए design की पूरी रो बनाने के बाद लास्ट में ये एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए design की छठी रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब रो सेवन, design की सातवीं सिलाई हमारी सीधी तरफ से, इस फर्स्ट फंदे को हमने उतार देना है, धागा अपनी तरफ करना है, ये एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। अब इस एस स्टिच को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक इसी design को पूरी सिलाई में रिपीट करना है, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे। फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ। लास्ट में ये चार फंदे हैं जिसमें से एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे। ऐसे करते हुए design की सातवीं सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। सात सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद अब आठवीं सिलाई है हमारी उल्टी तरफ से। तो आठवीं सिलाई में जो फंदे जैसे ही दिखाई दे रहे हैं सेम टू सेम वैसे बनाएंगे। फर्स्ट फंदे को उतार लेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे। जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही बनाने हैं, एक फंदा सीधा, एक उल्टा। तो friends ये सिंपल हमारा एट रो का design है। इन्हीं आठ सिलाइयों को आपने बार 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 रिपीट करना है। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा design बनता है। इस तरह से देखिए ये design बनकर आएगा, तो इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day. Like का बटन अभी दबा दीजिए।